हेलो स्टूडेंट्स, हम टाइम बताने के लिए कई बार एट preposition का यूज़ करते हैं, कई बार ऑन preposition का यूज़ करते हैं और कई बार इन preposition का यूज़ करते हैं। तो आज की इस वीडियो में हम यही सीखने वाले हैं कि कब हमें टाइम बताने के लिए एट का यूज़ करना है, कब हमें ऑन का यूज़ करना है और कब हमें इन का यूज़ करना है। तो देखिए, एट preposition का यूज हम क्लॉक टाइम से पहले करते हैं, वीकेंड और पब्लिक हॉलीडेज़ के साथ करते हैं। इन preposition का यूज हम पार्ट ऑफ डे, जैसे कि मॉर्निंग हो गया, इवनिंग हो गया, आफ्टरनून हो गया, तो ये पार्ट्स ऑफ डे हैं, ठीक है, ये पार्ट्स ऑफ डे हैं, तो इनके साथ भी आपको इन का यूज़ करना है। इसके अलावा लॉन्गर पीरियड को मेंशन करने के लिए भी हम लॉन्गर पीरियड से पहले भी हम इन preposition का यूज़ करते हैं, लेकिन ऑन preposition का यूज़ हम पर्टिकुलर डे के साथ करते हैं। <clears throat> आइए अब कुछ एग्जाम्पल्स के द्वारा इनको समझने की कोशिश करते हैं। सबसे पहले लेते हैं एट preposition को। तो जैसा कि मैंने आपको बताया था कि एट preposition का यूज़ हम क्लॉक टाइम से पहले करते हैं। तो ये तीन एग्जाम्पल्स देखिए। I usually get up at six o'clock, I will meet you at four fifteen. तो इन दो एग्जाम्पल्स में ये जो टाइम है सिक्स ओ क्लॉक और फोर फिफ्टीन, ये क्लॉक टाइम है, तो इसलिए इनसे पहले देखिए एट preposition का यूज हुआ है। इसी प्रकार से phone me at lunch time. अब लंच टाइम होगा तो कोई ना कोई पर्टिकुलर टाइम होगा, जैसे वन पी एम होगा लंच टाइम या वन वन थर्टी पी एम होगा, तो लंच टाइम होगा वो पर्टिकुलर टाइम होगा और ये भी क्लॉक टाइम ही होता है, तो इससे पहले भी हम एट preposition का यूज़ करेंगे। तो इस प्रकार से जब भी क्लॉक टाइम कहीं पर दे रखा हो तो उससे पहले अगर preposition लगानी हो तो हम एट preposition का ही यूज़ करते हैं। <clears throat> उसके बाद आता है पब्लिक हॉलीडेज़ और वीकेंड्स। तो पब्लिक हॉलीडेज़ में जैसे कि क्रिसमस हो गया, होली, दिवाली, न्यू ईयर या ईस्टर, तो अगर इनसे पहले हमें preposition यूज़ करनी है तो क्योंकि पब्लिक हॉलीडेज़ होती हैं तो इनसे पहले भी आपको एट preposition यूज़ करनी है। जैसे we are having the roof repaired at Easter. लेकिन अगर <clears throat> इन शब्दों के द्वारा जैसे Christmas, Holi, Diwali, new year, Easter, इनको किसी पर्टिकुलर डे को डिस्क्राइब करने के लिए अगर यूज़ किया गया है तो फिर हम ऑन preposition का यूज़ करते हैं। जैसे come and see us on Christmas day. अब यहाँ पे एक पर्टिकुलर डे को डिस्क्राइब करने के लिए इस वर्ड का यूज़ किया गया है तो ऑन preposition का यूज़ किया गया है यहाँ पे। इसी प्रकार से what are you doing on Easter Monday. अब यहाँ पे इस ईस्टर वर्ड का यूज़ मंडे को डिस्क्राइब करने के लिए किया गया है कि कौन सा मंडे, ईस्टर मंडे, तो यहाँ पे ऑन का यूज़ किया गया है। तो जब भी ये पब्लिक हॉलीडेज़ होती हैं तो अगर इनसे पहले आपको preposition लगानी है तो एट लगाएंगे, लेकिन अगर इन शब्दों का यूज़ किसी पर्टिकुलर डे को डिस्क्राइब करने के लिए किया गया है तो हम ऑन preposition का यूज़ करते हैं।
जहाँ तक वीकेंड का सवाल है तो ब्रिटिश english में हम एट द वीकेंड बोलते हैं, मीन्स वीकेंड से पहले हम एट preposition का यूज़ करते हैं, लेकिन अमेरिकन english के अकॉर्डिंग हम वीकेंड से पहले ऑन preposition का यूज़ करते हैं। जैसे what did you do at the weekend, लेकिन अमेरिकन english में यहाँ पे एट की जगह क्या यूज़ होगा, ऑन। उसके बाद हम लेते हैं इनको। इनका यूज हम कब करते हैं, इनका यूज हम पार्ट्स ऑफ डे को मेंशन करने के लिए करते हैं। जब भी हम पार्ट्स ऑफ कोई भी पार्ट ऑफ डे हम लिखते हैं, जैसे मॉर्निंग हो गया, इवनिंग हो गया, आफ्टरनून हो गया, तो इनसे पहले हम इन preposition का यूज़ करते हैं। जैसे I get up early in the morning, we often play cricket in the afternoon, और we usually go out in the evening. तो ऐसे में हम पार्ट्स ऑफ डे को मेंशन करने से पहले इस प्रकार से हम इन preposition का यूज करते हैं इन पार्ट्स ऑफ डे से पहले। और पार्ट ऑफ डे और preposition के बीच में यहाँ पे आर्टिकल भी यूज की जाती है। देखिए आर्टिकल भी लग रही है। तो इस प्रकार <clears throat> अगर हम किसी डे के पार्ट को मेंशन कर रहे हैं तो उससे पहले हम इन preposition का यूज करते हैं। इन द नाइट और एट नाइट में डिफरेंस होता है। इन द नाइट का मतलब होता है ड्यूरिंग वन पर्टिकुलर नाइट। जब हम इन द नाइट लिखते हैं तो हमारा जो फोकस होता है वो किसी पर्टिकुलर नाइट पे होता है, लेकिन हम एट नाइट लिखते हैं तो एट नाइट का मतलब होता है ड्यूरिंग एनी नाइट। जैसे I had to get up in the night, कि मुझे रात को जगना पड़ा। मैं मीन्स हमें किसी, मैं किसी पर्टिकुलर नाइट के बारे में बता रहा हूँ। ऐसा नहीं है कि मुझे, मैं ऐसा कह सकता हूँ कि भाई मुझे किसी भी रात को जगना पड़ा। तो यहाँ पे मैं पर्टिकुलर नाइट पर फोकस कर रहा हूँ कि मैं किसी पर्टिकुलर नाइट के बारे में बता रहा हूँ कि भाई उस रात मुझे जगना पड़ा, तो यहाँ पे मैं कहूँगा इन द नाइट. लेकिन I often work at night, तो यहाँ पे at night means during any night, मतलब मुझे अक्सर रात को काम करना पड़ता है। तो रात मतलब कोई भी रात हो सकती है। यहाँ पर एक पर्टिकुलर नाइट को रेफर नहीं किया जा रहा है, ठीक है। यहाँ पे at night means any night, लेकिन यहाँ पर इन द नाइट मीन्स क्या होता है, कोई एक particular night. We use on if we say which morning, afternoon, etcetera we are talking about, और we describe the morning and afternoon. देखिए अगर हम ये बताना चाह रहे हैं कि कौन सी मॉर्निंग, कौन सी मॉर्निंग, कौन सा आफ्टरनून या कौन सी इवनिंग, तो भी हम ऑन preposition का यूज करते हैं। यहाँ पर तो हमने देखा कि भाई मॉर्निंग, आफ्टरनून या इवनिंग से पहले हम इन preposition का यूज करते हैं, लेकिन यहाँ पे हम किसी वर्ड के द्वारा इनको डिस्क्राइब करें, ठीक है, किसी भी वर्ड के द्वारा अगर इनको डिस्क्राइब करें तो फिर ऑन preposition का यूज करते हैं। जैसे I will see you on Monday morning, तो विच मॉर्निंग, मंडे मॉर्निंग। तो मंडे मॉर्निंग अगर हमने लिखा है तो यहाँ पे हम मॉर्निंग को डिस्क्राइब कर रहे हैं इस वर्ड से। तो जब भी हम इन मॉर्निंग, आफ्टरनून या इवनिंग को डिस्क्राइब करें किसी भी शब्द से, तो फिर हम इनसे पहले ऑन preposition का यूज करेंगे। जैसे यहाँ पे मॉर्निंग को डिस्क्राइब किया गया मंडे से, तो यहाँ पे ऑन preposition का यूज हुआ है। इसी प्रकार से we met on a cold afternoon in the early spring, तो यहाँ पे आफ्टरनून को डिस्क्राइब किया गया है कोल्ड वर्ड से, तो यहाँ पे ऑन preposition का यूज किया गया है।
तो अगर आपको मॉर्निंग, आफ्टरनून या इवनिंग इनसे पहले preposition यूज़ करनी है तो आप इन preposition यूज़ करेंगे, ठीक है। लेकिन ऐसे में फिर आपको इन और ये जो पार्ट ऑफ डे है इनसे पहले आप बीच में आर्टिकल लगाना पड़ेगा, जैसे यहाँ पे आर्टिकल लगा हुआ है <clears throat> और इन preposition है यहाँ पे। लेकिन अगर आप इन शब्दों को डिस्क्राइब करते हैं किसी भी शब्द से, जैसे यहाँ पे इनको डिस्क्राइब किया गया है morning, which morning, Monday morning, cold afternoon, what type of afternoon या विच आफ्टरनून, कोल्ड आफ्टरनून। तो ऐसे में आपको इन ऑन preposition का यूज़ करना है। यहाँ पे इन है, यहाँ पे ऑन है, इस चीज़ को आपको समझना है। उसके साथ साथ मैंने ये बताया आपको कि इन द नाइट और एट नाइट यूज़ करते हैं तो इनमें भी डिफरेंस होता है। In the night means during one particular night, लेकिन एट नाइट का मतलब होता है ड्यूरिंग एनी नाइट। उसके बाद आते हैं इनका यूज़ हम लॉन्गर पीरियड के लिए करते हैं। लॉन्गर पीरियड मीन्स कोई वीक या किसी महीने का नाम, किसी सीज़न का नाम, ईयर या सेंचुरी। कुछ एग्जांपल्स देखते हैं, जैसे it happened in the week after Christmas, I was born in March, trees become bare in autumn, our house was built in the fifteenth century, he died in sixteen sixteen. तो ऐसे में यहाँ पे देखिए ये वीक है, ये लॉन्गर पीरियड है। Longer period means seven days से एक वीक बनता है, तो ये लॉन्गर पीरियड हो गया, तो इन का यूज हुआ है। मार्च एक लॉन्गर पीरियड है, मीन्स थर्टी डेज से जो है एक महीना जो होता है वो लगभग थर्टी डेज से बनता है, तो ये भी लॉन्गर पीरियड है, तो इनका यूज हुआ है। यहाँ पे ऑटम एक सीज़न है, तो सीज़न जो होता है, सीज़न का कोई भी नाम ऑटम हो गया, स्प्रिंग हो गया, ये भी लॉन्गर पीरियड होता है, तो इससे पहले भी इनका यूज है। सेंचुरी भी लॉन्गर पीरियड होता है, तो इसमें भी इन है, और सिक्सटीन सिक्सटीन ये भी एक साल का नाम है, ईयर का नाम है, तो यहाँ पे भी इन है। तो जब भी हम लॉन्गर पीरियड से पहले अगर आर टी जो है preposition लिखना चाहें तो हमें इन preposition यूज करनी है। जिस प्रकार से हमें क्लॉक टाइम से पहले, क्लॉक टाइम से पहले हमने एट preposition यूज़ की थी, इसी प्रकार हम इस चीज़ को कैलेंडर से या जो है याद रख सकते हैं। ये कैलेंडर का टाइम होता है, ठीक है। कैलेंडर में आप वीक देख सकते हैं, मंथ देख सकते हैं, ईयर देख सकते हैं, ठीक है। लेकिन आपको साथ साथ कैलेंडर के साथ साथ आपको ये चीज़ें भी याद रखनी है कि सीज़न के नाम होते हैं वो भी लॉन्गर पीरियड में आते हैं और सेंचुरी भी लॉन्गर पीरियड में आते हैं। तो ये जो लॉन्गर पीरियड्स के नाम होते हैं, लॉन्गर पीरियड को अगर हमने मेंशन करना है तो हम उनसे पहले इन preposition का यूज करते हैं। उसके बाद आता है ऑन। तो जैसा कि मैंने आपको बताया था ऑन preposition का यूज हम किसी पर्टिकुलर डे से पहले करते हैं। तो पर्टिकुलर डेज, जब भी हम पर्टिकुलर डेज को मेंशन करते हैं, पर्टिकुलर डेज से पहले अगर हम preposition लगाना चाहें तो हमें ऑन यूज करना है। जैसे I ring you on Tuesday, ठीक है, तो ये पर्टिकुलर डे है तो ऑन का यूज किया गया है। इसी प्रकार से my birthday is on March twenty first, तो यहाँ पे पर्टिकुलर डे है ट्वेंटी फर्स्ट, तो ये ऑन का यूज किया गया है। यहाँ पे देखिए they are having a party on Christmas day, यहाँ पे ये पर्टिकुलर डे है तो ऑन का यूज हुआ है।
We use plural Sundays, Mondays etcetera to talk about repeated actions. हम रिपीटेड एक्शंस के बारे में बताने के लिए ये जो संडे, मंडे, ट्यूसडे ये जो होते हैं इन इनको हम प्लूरल यूज़ कर सकते हैं। जैसे we usually play cricket on Sundays means Sundays means every Sunday, every Sunday. Okay, तो ये था वीडियो जिसमें हमने देखा कि हम टाइम को बताने के लिए हम टाइम से पहले हम कौन सी preposition कब यूज़ करते हैं, कब हमें at यूज़ करते हैं, कब in यूज़ करते हैं, कब ऑन यूज़ करते हैं। तो कैसा लगे वीडियो? अगर वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब करना भूलें। Thanks again for watching this video. Happy learning, bye bye.